नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। So India China border stand off में एक नई डेवलपमेंट हुई है। यहाँ पर हमारे chief of defence staff general Bipin Rawat ने यहाँ पे क्लियर कर दिया है कि अगर इंडिया और China के बीच में चल रही मिलिट्री और डिप्लोमेटिक talks यहाँ पर फेल होती हैं, इस केस में हम military options को भी देखेंगे, यानी कि if the talks fail we can even look at military options. So काफ़ी बड़ी डेवलपमेंट है और यहाँ पर पहली बार पिछले चार महीने में भारत के द्वारा ऐसा कुछ स्टेटमेंट दिया गया है। सो आइए जानेंगे यहाँ पर बेसिकली स्टेटमेंट क्यों दिया गया है और यहाँ पर मिलिट्री इसको लेकर क्या-क्या तैयारियाँ कर रही है। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को यदि आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। StudyIQ की ऐप के ऊपर UPSC IAS की परीक्षा के लिए स्मार्ट कोर्स उपलब्ध है, जिसके थ्रू आप घर बैठकर या फिर कहीं पर भी इस पर्टिकुलर कोर्स की तैयारी कर सकते हैं। इस पर्टिकुलर कोर्स के ऊपर ईएमआई ऑप्शंस भी उपलब्ध हैं। सो ऐप पे जाइए और इस कोर्स को देखिए। राइट, कुछ ही समय पहले हमने एक वीडियो तैयार की थी। ये तब की बात है जब हमारा बॉर्डर स्टैंड ऑफ अभी शुरुआती दिनों में था एंड कई सारे एक्सपर्ट्स बेसिकली इस चीज़ की चर्चा कर रहे थे कि भारत अपनी पोजीशन को लेके डिफेंसिव क्यों है, अग्रेसिव क्यों नहीं है, हम यहाँ पर आक्रामक या फिर आक्रमण क्यों नहीं करते हैं पहले जिस तरीके से China ने किया। राइट, उस टाइम पर बेसिकली एक्सपर्ट्स का ये मानना था कि जो बेसिक रीज़न था इसके पीछे वो ये था कि इंडिया यहाँ पर टू फ्रंट वॉर के डेंजर को अवर्ट करना चाहता है, कि हम ये नहीं चाहते कि एक तरफ हमारे साथ पाकिस्तान भी लड़ाई कर रहा हो और दूसरी तरफ China भी लड़ाई कर रहा हो। अगर ऐसा हो जाता है तो भारत के ऊपर जो मिलिट्री कॉस्ट है और जो मिलिट्री प्रेशर है वो बहुत ज़्यादा भारी पड़ सकता है। लेकिन अब चीज़ें बदलती हुई नज़र आ रही हैं। वो कैसे? देखिए, यहाँ पर China के साथ हमारे काफ़ी लंबे समय से बॉर्डर talks चल रही हैं। बॉर्डर talks मिलिट्री लेवल पर भी चल रही हैं और डिप्लोमेटिक लेवल पर भी चल रही हैं। So India and China have held several rounds of mil-, military and diplomatic talks, लेकिन the problem is कि इन talks के बजाय कोई significant headway यहाँ पर नहीं बन पाया है। हम किसी तरह के रेजोल्यूशन पर यहाँ तक नहीं पहुँच पाए हैं, क्योंकि जो डिमांड्स इंडिया करता है या फिर जो बेसिकली यहाँ पर मांगे इंडिया करता है उसको लेके China इतनी ईजिली नहीं मानता है। सो यहाँ पर इस पर्टिकुलर talks में जो लेटेस्ट हुआ है वो लास्ट वीक हुआ था ऑन थर्सडे, जब इंडिया और China के बीच में डिप्लोमेटिक लेवल talks हुई थी to resolve the border row in Ladakh. और ये जो डिप्लोमेटिक लेवल talks हो रही हैं, आपको बता दूं, रिमाइंड करवा दूं, ये डिप्लोमेटिक talks बेसिकली हो रही हैं working mechanism for consultation and coordination के तहत डब्ल्यू एम सी सी, राइट। लेकिन इन पर्टिकुलर डिप्लोमेटिक talks में भी border mechanism meets fails to make headways on disengagement. So as you can see August 21 का ये खबर है।
आपके सामने कि उस टाइम पर भी हमारी जो डिसएंगेजमेंट की बातचीत थी वो ज़्यादा आगे नहीं बढ़ी, राइट। इसमें जो पर्टिकुलर कंसर्न एरियाज अभी भी बचे हुए हैं, सबसे बड़ा concern according to me also यहाँ पर पैंगोंग सो लेक का है, और ये केवल इसी टॉक का नहीं, ये लगभग एक डेढ़ महीने से चलता आ रहा है। जब गलवान वैली से हटने के बाद का कंसर्न बच गया था, उसके बाद भी पैंगोंग सो का जो कंसर्न है वो अभी भी टेबल पर चल रहा है। उसके साथ ही एक नया कंसर्न जो शुरू हुआ था डेप्सांग प्लेन्स का and Gogra, they continue to remain hotspots when it comes to the resolution of talks. और सेकंड बड़ी प्रॉब्लम, ये तो पहली बड़ी प्रॉब्लम है कि यहाँ पर जो आपके एरियाज़ हैं जो कि ऑलरेडी लद्दाख में चल रहे थे प्रॉब्लमेटिक, वो अभी भी कुछ कुछ एरियाज़ प्रॉब्लमेटिक चल रहे हैं। लेकिन यहाँ पे इनफैक्ट दूसरी बड़ी प्रॉब्लम आ चुकी है कि China ने एक और जगह पर और सारे सैनिक, अ, तैनात कर दिए हैं, और ये जो एरिया है ये लिपुलेख पास का एरिया है। लिपुलेख पास का एरिया ट्राई जंक्शन पर आता है इंडिया, नेपाल और China के ऊपर, राइट। और इस पर्टिकुलर पास के ऊपर इंडिया और नेपाल में भी हाल ही में विवाद हुआ था, जिसको लेकर अभी भी रेजोल्यूशन नहीं हुआ है। सो बेसिकली यहाँ पर China ये दिखाना चाह रहा है कि उसकी मंशा रेजोल्यूशन करने की है ही नहीं, वो इन चीज़ों को क्लियर करने में इंटरेस्टेड है ही नहीं, right. So as it is very very clear, China refuses to budge, continues infrastructure buildup along the LAC. इसको लेके एक एनोनिमस मिलिट्री ऑफिशियल यहाँ पे बोलते हैं कि China पिंग पोंग टैक्टिक्स खेल रहा है, बेसिकली बॉल को शटल कर रहा है, कभी लद्दाख में, कभी नेपाल में, कभी लिपुलेख पास के पास और कभी अरुणाचल प्रदेश के पास। और यहाँ पर ये shuttling the ball between diplomatic and military talks करते करते जो बेसिकली ग्राउंड रियलिटी है उसमें कोई बदलाव नहीं आया है, राइट। तो यहाँ पर उन्होंने ये कहा है कि हमने तो अपनी तरफ से पूरी तैयारी कर रखी है, हमने काउंटर डिप्लॉयमेंट भी कर रखी है। China को यहाँ पे अगर कल को जवाब देना पड़ता है तो हम हर एरिया में तैयार हैं, हर सेक्टर में हम तैयार हैं, भले एलएसी में कोई भी सेक्टर हो, भले वो लद्दाख हो, भले वो अरुणाचल प्रदेश हो, भले वो सिक्किम हो, भले वो लिपुलेख पास के आसपास का इलाका हो, राइट। इसी के चलते बेसिकली जब ये सब बातचीत हो रही थी, सो यहाँ पर सैटरडे को एक मीटिंग हुई थी, सैटरडे यानी कि ट्वेंटी सेकेंड अगस्त को भी यहाँ पर एक मीटिंग हुई थी, और ये मीटिंग हुई थी राजनाथ सिंह के साथ अजीत डोभाल, उनके साथ जनरल बिपिन रावत और तीन service chiefs general M M Naravane, admiral Karambir Singh और air chief marshal R K S Bhadauria. इस मीटिंग की भी जो अल्टीमेटली क्रक्स निकल कर आई थी वो यही निकल कर आई थी कि यहाँ पर आर्मी बेसिकली प्रिपेयर कर रही है for the coming long drawn winter. So army तैयार है, अगर ये पूरा का पूरा जो स्टैंड ऑफ है ये विंटर तक भी जाता है तो हम इसको लेकर तैयार हैं। सो इस मीटिंग का क्रक्स यही था जो कि ग्यारह अगस्त को पार्लियामेंट्री पैनल ने भी बताया था, राइट। सो यहाँ पर पार्लियामेंट में बताया गया था ये चीज़ कि इंडियन फोर्सेस ऑलमोस्ट इस चीज़ को मानकर चल रही हैं कि हमें ये पूरा का पूरा स्टैंड ऑफ जो है वो सर्दियों तक जाएगा, और ये सेम चीज़ इस मीटिंग के थ्रू भी क्लियर हुई है। और ये मीटिंग होने के कुछ समय बाद, आज सुबह की बात है, जब हमारे CDS general Bipin Rawat ने इस स्टेटमेंट को कहा, military options are on the table if talks will fail. So Rawat on China, it's a huge huge statement given by Indian आर्मी। तो इन्होंने साफ-साफ ये कहा है, military option to deal with transgressions by the Chinese army in Ladakh is on the table, India chief of defence staff says. आज साथ ही में ये भी कहा है कि ये केवल तभी होगा अगर हमारी मिलिट्री और डिप्लोमेटिक ऑप्शंस जो हैं वो फेल हो जाती हैं। ठीक है, तो इन्होंने क्लियरली कहा है हम मिलिट्री और डिप्लोमेटिक ऑप्शंस को यहाँ पर फर्स्ट प्रायोरिटी देंगे, अगर वो यहाँ पर फेल हो जाती हैं तो यहाँ पर ट्रांसग्रेशंस वाला के साथ डील करने के लिए हमारे पास सैन्य विकल्प अगर हमें चूज़ करना पड़े हम चूज़ करने को तैयार हैं। ये अलग बात है कि इस टॉक्स में सीडीएस ने क्लियर नहीं किया कि मिलिट्री ऑप्शन का क्या मतलब है, राइट। सो बेसिकली ये किया क्यों जा रहा है, साफ साफ है, क्लियर है, जैसा कि मैंने आपको अभी तक बताया कि China बेसिकली यहाँ पर रेजोल्यूशन में इंटरेस्टेड नहीं है। This is the main reason why India has come to such a stage कि हमें ऐसा कुछ भी कहना पड़ा। The sources said that the assessment by the army is that Chinese military is not serious about the resolution of the border conflict and it almost seems like China भी चाहता है इस बॉर्डर स्टैंड ऑफ को और प्रोलॉन्ग करना, और China बेसिकली ये उम्मीद कर रहा है कि जितना हम इसको प्रोलॉन्ग करेंगे तो हो सकता है कि स्टेटस को जो है वो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाए, बट इंडिया ऑब्वियसली यहाँ पर इस चीज़ का रिस्क नहीं ले सकता है, राइट। इसको लेकर इंडियन आर्मी जो है वो तैयारियों में जुट चुकी है। इनफैक्ट अगस्त के स्टार्टिंग में ही हमारे जो आर्मी चीफ है जनरल नरवणे, इन्होंने साफ-साफ बोल दिया था कि हम यहाँ पे एक significantly high state of alertness पे हैं और हम अग्रेसिव पोस्चरिंग को भी यहाँ पे मेंटेन कर रहे हैं to deal with any sort of Chinese misadventure. So this is a good thing कि इंडिया ने बेसिकली अपने यहाँ पर चीज़ों को क्लियर कर दिया है और ये भी बता दिया है कि हमारा स्टैंड क्या होने वाला है, विच इज़ थोड़ा सा डिफरेंट है पिछले वाले स्टैंड से, बट यहाँ पर ये स्टैंड काफ़ी बेटर है as compare to the previous stand. At the same time army ने यहाँ पर यह भी डिक्लेयर कर दिया है कि हम अपने सैनिकों के लिए यहाँ पर कई सारे वेपन्स और कई सारे विंटर गियर्स का भी प्रोक्योरमेंट तेज़ी से कर रहे हैं, इन केस हमें यहाँ पे फ्रंट लाइन ट्रूप्स को एकदम से ज़्यादा मात्रा में फ्रंट लाइन ट्रूप्स को भेजना पड़े, राइट। ये सब तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे कुछ एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि जो CDS जनरल बिपिन रावत ने यहाँ पे अनाउंसमेंट की है इसके थ्रू कुछ कुछ कमियाँ हैं। बेसिकली क्या है कि एक चीज़ तो यह है कि India lacks the element of surprise, right, कि हमने यहाँ पर हम बेसिकली सामने वाले दुश्मन को चौंका सकते थे, लेकिन हमने यहाँ पे एलिमेंट ऑफ सरप्राइज को खो दिया है। सो वन एक्सपर्ट सेज कि clearly meant for domestic consumption, but have we in any way also lost the surprise element in revealing our cards? At the same time एक और एक्सपर्ट का ये भी मानना है कि यहाँ पर इंडिया का जो रिएक्शन है वो काफ़ी लेट आया है। Why has no one been held accountable for lapses that allowed PLA to make multiple intrusions, and why wasn't the counter attack option exercised when the incursions were first discovered? यानी कि चार महीने पहले जब हमने यहाँ पे इंकर्जन्स को पहली बार देखा उस समय हमने काउंटर अटैक ऑप्शंस को एक्सरसाइज क्यों नहीं किया? सो, एक्सपर्ट्स के पास अपनी राय है, हर किसी को अपनी राय देने का हक है, but at the same time मैं सोचता हूँ यहाँ पर कि जो स्टेटमेंट यहाँ पे दिया गया है काफ़ी अच्छा स्टेटमेंट है एंड यहाँ पर it was very very important for India to give such a statement. इसके अलावा आप क्या सोचते हैं प्लीज़ हमें बताइए कमेंट सेक्शन में। इसी के साथ आपसे विदा लेता हूँ। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.